प्रचार समीती के अध्यक्षा अशोकतवर का पलडबार रसी जलगई पर बल नहीं गया दॉक्टर अशोकतवर नौ साल में कॉंग्रेस का संगठन नहीं बना आपने ही संगठन नहीं बनने दिया एलानाबाद में आपकी जमानत जब्त हुई 19 में 10 की सीटे कॉंग्रेस हारी 14 में 9 सीटे हारी दिल्य और पंजाब में इनकी जमानते जब्त हुई सत्ता के बजाए लोगों की समस्याओं के बारे में सोचे अपनी व्यक्तिगत महत्व कांशा और एहम को छोड़े रसी जल्गी बलनी गए ये बात आज भी मैं समझता हूं कि अरियाना में कुछ कॉंग्रेस नेताओं के उपर लागू होती है जो बार-बार इंडिया गटबंदन में होने के बावजूद भी आम आदमी पार्टी के जनाधार पे उसका आधार क्या हो अरियाना में गटबंदन में लोगसभा की सीटे मांगने में इसके उपर सवाल यह निसाम हुआते हैं मैं पूछना चाहता हूँ कि आज तक नो साल में आपका तो संग्ठन बनानी आप ही लोगों ने बार-बार उस संग्ठन को बनने नहीं दिया आप ही लोगों की जमानते जब्त जो है वो एलनाबाद के अंदर हुई 10 के 10 सीटे पिछली बार कॉंग्रेस पारटी हारी लोगजबां में 9 सीटे उस से पिछली बार 14 के अंदर हारी दिल्ली के अंदर अगर आप उठा करके देखे तो बहुत जमानते जब्तुई पंजाब के अंदर जमानते जब तुई फिर आपके साधार पर वहां टिक्टो का क्लेम करते हो तो इसलिए मैं तो उन लोगों से जो आज बार-बार इस गटबंदन में कहीं ने कहीं खलल डालने की कोशिश करें उनसे यही आगा उनको करना चाहूंगा आग्रह करना जाहूं जिस तरीके से किसान, मजदूर, गरीब आदमी, नौजवान, हमारे महिला, पहलवान, खिलाडी, महिलाओं का सोशन हो रहा है उसके बारे में सोशते हुए हम अपने व्यक्तिकत जो महतो कांचाहे हैं एहम है उसको छोड़ करके और किस तरीके से हम भारतिय जंता पार्टी को 24 के अंदर देश और प्रदेश की राजनिती से उनको वेदखल कर सके किसान, मजदूर, गरीब आदमी का आम आदमी का राज लाए लेकर सके इसके लिए हमारी सब की कोशिश होनी चीए बाकी समय है और मैं समस्ताओं की समय रहते सबको एक होकर के लड़ाई लबनी कर दो